Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
I'm superhuman.
Bhojpuri power star Pawan Singh Karakat के चुनावी मैदान में उतर चुके हैं और चुनावी मैदान में उतरने के साथ ही काराकाट से पवन सिंह ने ये ऐलान भी कर दिया कि अब वो पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि उन्होंने अपनी मां का आशीर्वाद ले लिया और उनकी मां ने अपना बेटा काराकाट की जनता को जब सौंप दिया तो फिर पीछे हटने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। यानी कि पवन सिंह ने साफ कर दिया कि चाहे कुछ भी हो जाए, पवन सिंह काराकाट का चुनावी मैदान अब नहीं छोड़ेंगे। इस बीच चर्चा इस बात की चल रही थी कि भोजपुरी के सुपरस्टार और अभिनेता से नेता बन चुके मनोज तिवारी, जिन्होंने हाल ही में अभी यूट्यूबर मनीष कश्यप को बीजेपी ज्वाइन करवा दिया और निर्दलीय चुनाव लड़ने से मना लिया कि आखिर वो निर्दलीय चुनाव ना लड़े। इसी बीच चर्चा इस बात की भी हो रही थी कि मनीष कश्यप के बाद अब मनोज तिवारी पवन सिंह को मनाने में जुटेंगे और पवन सिंह को काराकाट से निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरने से रोकेंगे। मनोज तिवारी का बयान भी बीते दिन सामने आया, जहां मनोज तिवारी ये कहते नजर आए कि पवन सिंह से वो बात करेंगे, उन्हें समझाएंगे। लेकिन अब पवन सिंह को लेकर के एक बड़ी जानकारी सामने आ रही है। सूत्रों के हवाले से ये जानकारी सामने आ रही है कि पवन सिंह अब 9 मई को अपना नामांकन करने जा रहे हैं। ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या पवन सिंह मनोज तिवारी की बात भी नहीं मानेंगे? क्या पवन सिंह मनोज तिवारी के मनाने से भी नहीं मानेंगे? क्या पावरस्टार पवन सिंह काराकाट की जंग जीत के मानेंगे? काराकाट लोकसभा सीट से चुनाव लड़ रहे पवन सिंह 9 मई को नामांकन कर सकते हैं। पवन सिंह के नामांकन की तारीख सामने आने के बाद अब एक बात साफ हो गई कि वो चुनाव लड़ेंगे, नाम वापस नहीं लेंगे। जैसा कि मनोज तिवारी कह रहे थे कि वो उनसे मिलेंगे, उन्हें समझाएंगे, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि पवन सिंह किसी की भी सुनने को तैयार नहीं है। पवन सिंह ने जो ठाना है वो करके दिखाएंगे। बता दें कि पावरस्टार पवन सिंह नामांकन की तैयारी भी कर रहे हैं और इसके लिए उनकी पूरी टीम भी लग गई है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि पवन सिंह अपना नामांकन कर पाते हैं या उससे पहले मनोज तिवारी की बात मान लेते हैं, या फिर मनोज तिवारी की बातों को अनसुना कर पावरस्टार पवन सिंह अकेले काराकाट के चुनावी मैदान में उतरने का जो फैसला है उस पर कायम रहते हैं। आपको क्या लगता है, अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bihar Tak.